मौसम के बारे में आप से ज्यादा अच्छी कोई जानकारी रहती है। मौसम किधर है, क्या है, कहा है, किधर जाना है, किधर है। यह सब आपके पास रहता है। मैं जानना चाहता हूँ, इस समय देश का मौसम क्या 강ई था है fitted कि यह लालू जी ने यह कहा था। तो हमको पता नहीं चला हो इस समय में कि ये हमारा क्यागते हैं कि प्रेज कर रहे हैं कि सिकाइद कर रहे हैं तो चिडाग ने उसका जवाब दिया था तो इसलिए अब जब हम लोग हैं राजनिती में आज से नहीं हैं पिछले उन्हें 79 में फरवरी में ये मेले बने थे तो 50 साल से सारे 50 साल 6 महिना से भी ज़्यादा के अगतेंखी हो गया है और ये नहीं है कि हम लोग कोई आकास से आए हमारे परिवार में कोई पॉलिटिक्स में थे अपने से जैसे होता है जमीन को तैयार करना रोड बनाना गारी चलाना चलते रहे इमर्जेंसी में अठारा महिने जेल में रहे कुल मिलाकर के चालिस बार से अधिक तो जेल में हम जा चुके हैं जी और फिर जर्पकाजी ने उन्हें 177 में उन्हें का कि नहीं है मिले मैं अप लड़ी है यह लोग सवा में तो फिर लड़ गए और सबसे जादे बोड़ से जीते भी गिनिस बुक अफॉर लेकर में नाम भी रहा दो राय नहीं सरकार में भी रहे काने मम को कोई आपती नहीं है चौचा प्रधान मंदी आज का यह ज चौचा प्रधान मंदी को जो है हमने देखा है और हमारी आदत नहीं है कि हम किसी कभी करते हैं या कुछ करते हैं और आज कल तो अब देखते हैं कि जो मोसम बदल गया है जब कॉंग्रेस, NCP, CIP, SENA सब एक साथ आ रही है तब आज के जुग में अब जो है जो होने का था ह हो गया, राम जनब भूमी का मामला, बाबरी मजजिद का मामला तै हो गया, 370 तै हो गया, ये मानतें की जो 35 था तै हो गया, शिव सेना कॉंग्रेस के साथ सरकार बना लिया, बना दी, इसलिए अब जो में मुद्धा जो है अब ये सब चीज को खतम हो गया, और इसलिए मै ये ने पार्लेमेट में उस दिन कहा, कि देखो, अब को जो है, ना कमनलिजम का मामला है, ना सेकलोरिजम का मामला है, डिजर भेशन भी था, तो पहले सिरूर कास्ट का था अनुसरी जाती-जाती का पिछरी जाती को गुसा होता था, फिर मंडल कमिशन लागू हो गया, और फिर उची जाती को गुसा होता था, संजोक सेज के अकतने कि फिर हम लोगोंने प्रियास किया, उची जाती को भी दस परसेंट मिल गया, तो वो भी मामला खतम हो गया, और सबसे अच्छी बात हुई है, इस देश में कि बीपी सिंग उची जाती के थे, और उन्होंने और उसमें मुस्लिम भी है, सब लोग है को यह नहीं है कि हिंदू ही है, जानना यह चाह रहा था, कि वैसे मैं आउंगा, शौट अंसर में आउंगा, लेकिन मैं जानना यह चाह रहा था, कि प्याज के बारे में अभी कुछ देर पहले बोलके गए, कि 200 रुपे किलो प्याज मिल ला है, विदेश से प्याज आ गया, 25 रुपे का सेव, 5 रुपे, 10 रुपे का एक, प्याज 25 रुपे के यहाँ, सब लोग, काफी लोग होंगे हैं, जी जी बहुत सारे लोग हैं, सब सब तो नीजेटिन, हम से सुरु से ही पूछा जा रहा था, और मैं जूर कर सकता है कि राम भिलास प्रास्पान, 50 साल में एक नया एक पैसा का, इनके उपर में कोई चार्ज है, या कुछ है, कुछ नहीं है, और हमें सही बात बोलता हूं, चुके हम जानते हैं कि हम आज बोलेंगे, तो कल हम से परसने पूछा जाएगा, आज से हम से तीन महिना पह जो टमाटर का भाव बढ़ता है, इस बार क्या हुआ, कि मौसम लेट से आया सब जगा, और मौसम आया एक महिना लेट से चला, तो जो नमंबर में आने बाला था, वो दिसंबर में एक महिना लेट हुआ, और फिर दूसरी बात क्या हुई, कि जहां-जहां महरास्टा है, कर फसल तयार हुआ तो बारिस आ गई और बारिस आ गई तो बारिस इतनी बारिस हुआई कि बाढ़ा गया तो एक जो है उसमें क्या गए उसमें प्रोड़क्षन होना था हो कम हो गया अम लोगो को जब हम लोगों ने बेखा, तो हमने क्या किया कि 56,000, 57,000 टन प्याज, जो है, हमने बफर स्ट्रॉक में रखा, और हमने हर राज से कहा, कि 16 लुपे के प्याज आप ले लो, जिसको जितना लेना है, दिल्ली सरकार को भी का दिली सरकार ने का हमको पांच ट्रग पर ते दिन हमने का ले लो हर गोवर्मेंट को तिरी पुरा की सरकार ने का जो जो कहा लेकिन क्या हुआ कि जा सरकार ने नहीं लिया कम लिया 57,000 में 26,000 केबल डिस्टिबीट हुआ और बक्षिय के अगते हैं कि सब प्याज के अगते हैं खराब हो गया अब उसके बाद तो हमसे प्रेस वालों ने जब पूछा थमने का जेको यह सिच्वेशन है मैं नहीं कह सकता हूँ कि हम इतना ही कोशिस करेंगे कि हमारे सामने में क्या है जब देश में प्याज नहीं है बिदेश से मंगाएंगे अब बिदेश में तीन-चारे स्टेट हैं कम कंट्री हैं अफगानिस्तान है मिस्र है यह है क्या करते तीन-चार है वहां भी कम है एक बार जबी हम कह देंगे कि पांच लाग टन प्याज बंगा रहे हैं उनका अदाम जो दो रुपिय है वहां वो छोड़ रुपिय हम बढ़ा लेगा चिराग जी सवाल ये है कि ये प्याज बड़ा रुलाता है चुनाओ भी हराता है और ये जिस भाव में है उस भाव में तो कुछ भी खेल कर सकता है अद्यक्ष है आप आप इसका विभाग के मंतरी यहां पे खुद मौझूद है और मुझे लगता हूँ नसे बहतर जवाब इस पे और कोई नहीं दे सकता बढ़ हाँ पार्डी का अध्यक्ष होने के नाते मेरी भी चिंता हैं इस बात को लेकर कि दाम कंट्रोल में आने चाहिए नियंतरन में आने चाहिए और मेरा विश्वास है कि जिस तरीके से और यह अभी पूरे आकड़े जब सामने बताएंगे तो यह सपश हो जाएगा कि किस तरीके से कारण क्या आ रहा इसके बढ़ने का मैं भी एक आम नागरी की तरह इनसे मैं समझता ही हूँ कि क्या कारण रहे और क्या प्रिकॉशन्स लिए जा सकते हैं आने वाले समय में ताकि इस तरीके से और ज़्यादा इंफ्लमेट नहीं हो पर उमीद करता हूँ विश्वास करता हूँ कि जल्द कंट्रोल में आएंग अब हम से प्रिश बाउंड ने पूछा था तो मैंने उनको कहा था हमने टाइम बाउंड कर दिया था कि देखो हमारे यहां वी देश से प्याज पंदरा ताई से सुरू होगा याना पंदरा बारा को जी आ गया महरास्ट में और क्या गते हैं कि जह है दिल्ली में भी क्या पहुंचने वाला होगा, फिर 21 को आएगा, 22 को आएगा, 23 को आएगा, 26 को आएगा, 28 को यह अविश तो आ रहा है, लेकिन क्या है? हम लोगों थे क्या जिया? कि एकस्पॉर्ट को बंद कर दिया. इंपॉर्ट को रिलक्स कर दिया. अपने हर अम्बेसिलर को कहा जहाँ जहाँ है कि आप प्रईवेट वालों को भी है फ्यसलिटीच क्या कते है कि देने का क्या कते हैं काम करो. तो हमने का गुवर्मेंट के हाथ में जितना था हम कर रहे हैं और हम लोग तो मालते हैं हम लोग तो नारा लगाते थे कि महंगाई को जो नहीं रोके वो सरकार निकम्मी है जो सरकार निकम्मी है वो सरकार बदलनी है तो हम लोग तो नारा सुरू से लगाते रहे हैं तो महंग सहयोगियों वाली बात पर आई थी ना कि सहयोगियों की ने बिल्कुल देखिए आप कहिएगा हमको हमारे पास में पब्लिक डिस्टिबिशन सिस्टम में चाबल है गेहूं है और मैं आज आपको कहता हूं कि 600,600,000 तन हम 2 रुपे किलो गेहूं 3 रुपे किलो चाबल दे रहे और उपज इतनी है कि जितना हमारे पास में गोडाउन के अंदर में है अनाज उतना ही बाहर में परा हुआ है तो हमारे पास में कमी नहीं है जी पर सवाल जो मैं पूछ रहा था चिराग सवाल को ज़्यादा अच्छी तरह से मुझे लग रहा था समझ ले तो मुस्कुरा रहे थे तो मैं अब आता हूँ क्योंकि यह कुछ जरूरी सवाल थे जो मुझे दिये गए थे कि यह पूछ ले ना अब मैं बात सीधे सीधे करता हूँ और सवाल यह है कि प्याज में तो बातचीत हो गई चिराग लेकिन जो सड़क पर हो रहा है उस पर सब जानना चाहते ह सहयोगी हैं महत्तपूर सहयोगी हैं तो जेडियू ने तो कह दिया विरूत कर दिया अब आप अगर मैं सही समझ रहा हूँ तो आप सीए एक ही बात कर रहा है जी बिल्कुल इसी पर बात कर रहा हूँ सुबे से उसी पर बात चर्चा चल लए ना अगरिता हम लोगों ने लोग जन्शक्ती पार्टी ने पूरी मजबूती से हम लोगों ने इसका समर्थन किया है और मैं आपके चैनल के माध्यम से मैं आगरा जरूर करूँगा सबसे जो भी इस विदेक को लेकर जो भी बवाल मचा रहे हैं जुरत है उसको एक बार पढ़ने की हम लोगों की समझ में आई कि इस बिल में जो ब्रहम फैलाया जा रहा है इन जेनरल ये ब्रहम फैलाया जा रहा है कि भाया इससे मुसल्मानों की चिंताएं बढ़ जाएंगी इस बिल के आने से मुसल्मानों की परिशानिया बढ़ जाएंगी सिर्फ टागेट किया जा रहा है मुसल्मानों को जबकि हकीकत यह और यह मैं ही नहीं बोल रहा हूं मुझे लगता है सुबह से कई बार आप भी सुन चुके होंगे जो भी सत्ता पक्षा रहा है वो इसी बात को कह रहा है और जो हकीकत भी है कि इस बिल से भारत के रहने वाले मुसल्मानों का कुछ लेना देना नहीं है जो कि हकीकत दी है यह ऐसे तीन देशों के आएवेश शर्नार्थियों को नागरिक्ता देने की बात हो रही है जो वहाँ पर अल्व संख्यक है और यह जिन तीन देशों की बात हो रही है वहाँ पर मुसल्मान जेडियों ने अलग स्टेंड लिया है जेडियों ने अलग स्टेंड लिया है देखिए मैं अपनी पार्टी की तरफ से मैं बातों को रख सकता हूँ मैं अपनी पार्टी की तरफ से रख सकता हूँ और इसमें मेरा मानना है कि जिस तरीके से इसको लाया करिए समें समें पर इतिहास में भी सी तरीके के आधार बनाये गया हैं ये भीाए तरीक इस तरीके और आहिंसा इसको लेकर हो रही है ये गलत है मैंजरूर चाहूंगाँ कि हरुझ एक बिल इस और नो बे सवाल के जवाब होंगे आगे से तो मैं चाहता हूँ कि आप दोनों को दो प्लेकार्ट दिये जाएंगे और जो इस सवाल को आपको लगता है येस तो उस पर येस कह दिजिएगा में आपका मेरे सवाल को लगता है कि ये हां सही है और अगर मैं आप यह ले लिए लिए हाँ तो हाँ बस बस पहला सवाल मैं चरागाप से पूछता हूँ वही सवाल आपके पास भी अगर आप उस पे क्या करेंगे शरार्थियों का धर्म देखा जाना चाहिए यही बात मैं क्या रहुए हूं, कुछ ऐसे सवाल होते हैं जिनका Yes or No में जवाब नहीं दिया जाता है Yes or No कच ऐसे सवाल होते हैं, देखिए ये इस बार जो अधार बनाया गया है, definitely yes, यह धर्म के अधार पर ही बनाया गया है और ये कहकर बनाया गया है कि जो धार में कुद्पीडन के शिकार हैं वैसे अलसंख्यक जो बहु संख्यक प्रदेश देश से आ रहे हैं वहाँ के जो अलसंख्यक हैं उनको धार में कुद्पीडन का ही इसमें आधार बनाया गया येस और नो ये भी कोई नहीं मानता है लेकिन उसके बाब जुद भी हाउस में जह हो मिनिस्टर ने कहा है कि हमने जो है ये देखी दो है एक एनर्सी है और एक सीए है दोनों में अंतर है बिल्कुल ये जो अभी जो बील आया है ये नागरिकता चिनने का नहीं है नागरिकता देने का है इस प्रशना जो प्रशनोता है उसमें ये है कि एक्स्प्लेनेशन बहुत मिनमम है और ये सो नो पर चलेंगे तो हम बहुत अच्छा लगेगा दूसरा सवाल ये भारत एक हिंदू राष्ट है देश में रोजगार संकट है येस अच्छा कर पिता पुत्र अलग-अलग हो जाए तो जात तालिया बजा दीजेगा इसके महले बहुत अच्छी बात है देश में आरक्छन पर बहस होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए अब तो सब को मिल गया तब क्या बहस है आप किसी को ने कोई सेक्षन है जिनी चुटा रहता तब तो बात थी मैं मौलाना आपको तो बहुत बरसों से जानता हूँ बस पर कितना है उमर आपकी ज़्यादा मेरी काम है मैं पूछूगा आपसे मैं पूछूगा आपके पास बेगर पूछे कहा जाओंगा अमीर दलीतों को आरक्ष्ण का लाब छोड़ देना चाहिए आंतर जातिये विबाग कर दिजिए लड़का लड़की दोनों को नुकुरी मिलना शुरू हो जाएगा अपर कास्ट का भी रहेगा बश्ण का बार कास्ट करेगा आरक्ष्ण खतम कर दिजिए लेकिन जब जातीगत अधार पर आज भी घोरा पर चरने नहीं दिया जाता है जातीगत अधार पर यह ट्रोसीज जी होते हैं ठीक है क्योंकि मेरे पास भी पाबंदी है क्योंकि मुझे उस पर जादे explanation नहीं करना है मुझे भी बिहार चुनाओं से पहले नितीश कुमार फिर पल्टी मार सकते है नो अच्छा नो राहुल गांधी पहले के मुकाबले परिपक नेता है पहले के मुकाबले maturity आई है नो आप आप तो परोसी हैं नहीं परोसी की बात नहीं है नहीं परिपक को नेता रहते तो उनको अज्यक्स पर से हटाया क्यों जाता है यस और नो राजनीत में परिवार बात गलत परंपरा है अब भास गया नहीं नो मैं क्लियर हूं काफी चीज़ों को लेकर जी एक्स्प्लेनेशन मांगें मैं वो भी दे दूँगा पर आपने कहा कि शॉट में रखना आप सर यस और नो परिवार नहीं हम तो कर रहे हैं तो क्यों को कहेंगे यस चिराग पासवान बिहार के मुख्यमंत्री बन सकते हैं चिराग नहीं बोलेंगे हम बोलेंगे वो चिराग नहीं बोलेंगे ठीक का आरज़ेडी में तेज़ोस्ती यादो अध्यक्ष पत्के सबसे बहतर विकल्प हैं यह उनको डिसाइड करना है किसी और के बारे में जवाब देना ठीक नहीं अच्छा चलिए इस पर बता देगी इस बार तो चिराग बताएंगे राम बिलाज पासवान हमेशा एंडिये के साथ रहेंगे हम लोग ओने सलाई हैं मजबूती से जिनके साथ हैं रहते हैं पूराज साथेर čाथ से देखित राम बिलाज पासमान एक गल्फ़ॉमी है जब लोग कोई मोस्ए बेग्यानी कहते हैं तो वो समझते हैं कि जिसकी सरकार बंटी है उसके साथ में हम चले आते हैं यह वह नहीं कहता है कि जहाँ हम जाते हैं उनकी सरकार बनती है आज तक जितना भी क्या करते हैं कि आप देखेंगे तो उसमें आपको पता चलेगा कि जब जब हम मंत्री बने बीपी सिंग के समय बने बीपी सिंग के समय कोई मंत्री तो थे नहीं गए सरकार बनी अटल जी की सरकार एक भोर से गिर रही थी हम बरापद ले सकते थे तो हम सम्मान की जिते हैं इजत की जिते हैं लेकिन ज़िए कोई आदमी हमारे सम्मान पर ही कुठाडा घाट करेगा तो फिर उस समय में क्या गते हैं कि हम सोचना पड़ता है इसलिए आपने जो पुछा परमानेंट यहां मैं सहए नाच सवाल एक दम है बिल्कुल quick response कि industry, film industry मिस करते हैं नहीं, मिस नहीं करते हूं Thank you so much Thank you Thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया Thank you so much शुकरिया प्रतिंक, शुकरिया हमारे झाल झाल